साथियों नमस्कार। सर्दी का मौसम चल रहा है और ऐसे मौसम में kamjor calf की तो हालत ख़राब हो जाती है। इस काफ को अभी हमने 15-20 मिनट पहले देखा तो बिल्कुल नीचे गिरा हुआ है, खड़े होने में असमर्थ है और पशुपालक भाई की चिंताएं बहुत ज़्यादा बढ़ गई। अब इसको थोड़ा सा ग्लूकोज लेवल इसको इसका बढ़ाया गया ड्रिप लगा करके, जितने में देखिए खाने में लग गया और एकदम से तैयार लग रहा है, जबकि ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। ऐसी कंडीशन से आप अपने काफ को बचा सकते हैं अगर आप पहले से ही ध्यान दें। भाई सर्दी का मौसम है तो इनको भी सर्दी के मौसम से लड़ने के लिए अपने शरीर की जो गर्मी है उसको बनाए रखने के लिए एनर्जी की ज़रूरत है, ग्लूकोज की ज़रूरत है। तो आप ऐसी कुछ चीज़ें जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ वो चीज़ें पहले से ही अपने काफ को दें और भाई खूब दूध पिलाएं और खीस पिलाएं ताकि उससे पहले से ही उसकी इम्यूनिटी अच्छी रहे, क्योंकि शुरुआत तो हमें पहले से ही करनी पड़ेगी। तो इम्यूनिटी अच्छी रहेगी, आप अच्छा इसको काफ स्टार्टर देंगे, दूध अच्छा पिलाएंगे तो पहले से ही मजबूत रहेगा, तो ऐसी कंडीशन होगी ही नहीं। फिर भी अगर सर्दी के मौसम में आपको लग रहा है कि यार थोड़ा बहुत ये परेशानी में है या कमज़ोर आपको दिख रहा है, तो आप उसकी डिवॉर्मिंग करवाएं। डिवॉर्मिंग एल्बोमार जो दवा आती है उससे आप करवा दीजिए। चार किलो पर एक एम एल देनी पड़ती है, यानी चालीस किलो है तो दस एम एल दे दीजिए। सुबह के समय भूखे पेट एक बार आप डिवॉर्मिंग अगर नहीं करवाइए, एक दो महीने तीन महीने का हो गया है तो आप डिवॉर्मिंग ज़रूर करवाइए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा डिवॉर्मिंग के बाद जो चीज़ सर्दी के मौसम से लड़ने के लिए हमें देनी है ना, वो चीज़ है फ्रेंड थोड़ा सा गर्म पानी जिसके अंदर थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा सा नमक आप मिला दीजिए, साधारण नमक, यानी गुड़ और नमक वाला जो पानी पिछले वीडियो में भी हमने बताया था, वो तैयार करके अगर आप पिलाते हैं ना भाई तो बहुत ही शानदार रहेगा। इसके अलावा इनको हल्दी, हल्दी और सौंठ जो ड्राई जिंजर होती है, हल्दी और सौंठ भी आप ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, आप दो तीन ग्राम, दो तीन ग्राम, लास्ट पाँच ग्राम, बस पाँच पाँच ग्राम के हिसाब से ही इनको अगर रोज़ चटाते रहते हैं, गुड़ में देते रहते हैं या जो भी दाना मिश्रण आप दे रहे हैं उसमें अगर देते रहते हैं ना, तो जो कंडीशन इस काफ की हुई थी ना वो बिल्कुल भी नहीं होगी, आप डरिए ही मत। लेकिन शुरुआत से ही आपको तैयारी करनी पड़ेगी और इन सब चीज़ों को देना पड़ेगा। सर्दी के मौसम में पाँच दिन दे दीजिए, पाँच दिन रुक जाइए, फिर पाँच दिन दे दीजिए, फिर पाँच दिन रुक जाइए, मतलब इस तरीके से आप सर्दी का मौसम निकाल दीजिए, फिर इनका क्या बिगड़ने वाला है, बिल्कुल तैयार हो जाएंगे।